nagpur ग्रामीण पुलिस द्वारा कॉम्बिंग ऑपरेशन चलाया जा रहा है। इसकी शुरुआत में ही ग्रामीण पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई को अंजाम दिया है, जहां ग्रामीण क्षेत्र में 42 आरोपियों के घरों की तलाशी लेकर पुलिस दस्ते ने चार आरोपियों के घर से माउजर, देसी कट्टा, जिंदा कारतूस एवं तलवारें जब्त की है। ग्रामीण पुलिस अधीक्षक विशाल आनंद के आदेश पर कॉम्बिंग ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। क्राइम ब्रांच पुलिस के विविध दस्तों के अलावा 25 अधिकारी और 110 कर्मचारियों को इस ऑपरेशन में लाया गया। एक जुलाई को ग्रामीण क्षेत्र में बयालीस आरोपियों के घर की तलाशी लेकर पुलिस दस्ते ने चार आरोपियों के घर से माउजर, देसी कट्टा, जिंदा कारतूस, तलवारें जब्त की है। पुलिस सूत्रों के अनुसार ऑपरेशन के दौरान आरोपी साहिल अब्दुल खान खदान नंबर तीन कन्हान निवासी के घर की तलाशी में एक माउजर, एक जिंदा कारतूस। वहीं आरोपी परशुराम मखुंज गौतम, इस पर पहले भी आपराधिक मामले दर्ज है। फुकट नगर कन्हान निवासी से एक देसी कट्टा, एक जिंदा कारतूस और एक तलवार जब्त की गई। वहीं आरोपी अमन अजीत सिंह खदान नंबर छह निवासी के घर से दो तलवारें और आरोपी निखिल उर्फ सहील अनिल गजभिये के घर से कोयता मिला है। चारों आरोपियों पर हथियार प्रतिबंधन कानून के तहत मामला दर्ज किया गया। ऑपरेशन रात करीब 12 बजे से तड़के 4 बजे तक चला। पुलिस अधीक्षक व अपर पुलिस अधीक्षक डॉक्टर संदीप पखाले के मार्गदर्शन में कार्रवाई की गई। INBCN NEWS के लिए अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।